जब इंडियन हलवाई की बात करते हैं ना तो अलग-अलग कारीगर होते हैं हलवाई में भी। एक जो खोए का काम करता है, एक जो नमकीन का करता है, एक जो आ, आ, छेने का काम करता है। और छेने की बात करते हैं ना, जो one of the most liked loved dish है या डेजर्ट है, वो है सौंदेश। और सौंदेश ताज़ा ताज़ा बनता है और ताज़ा ताज़ा अगर आप उसको खाते हैं, there is nothing that compares to that. आज हम बनाएंगे सौंदेश। और अगर आपको Diwali में घर पर मिठाई बनानी है तो ये मिठाई बहुत बढ़िया रहेगी। मतलब एक हैम्पर अगर आपको बनाना है, Diwali के हैम्पर में चमकेगी। चलिए बनाते हैं सौंदेश। सौंदेश बनाने के लिए हमें चाहिए गाय का दूध। अब गाय का दूध क्या होता है, उसमें ज़्यादा फैट नहीं होता, मतलब बफेलो मिल्क से कम फैट होता है, इसलिए सौंदेश बढ़िया बनता है गाय के दूध से। ये जो गाय का दूध है इसे अब हम पका रहे हैं, इसे हमें बॉईल करना है, रिड्यूस नहीं करना। सो वन क्विक बॉयल और इसे हम स्प्लिट करेंगे। मेरे पास है ये थोड़ा सा विनेगर। विनेगर के अंदर मैं डाल रहा हूँ पानी। होता क्या है कि विनेगर को आप डायरेक्टली डालेंगे तो छेना फटाफट बना देगा और जो छेना जो का जो चिकनाहट है उसको भी मारता है, इसलिए उसे पानी में डाइल्यूट करके फिर डाला जाता है। दूध में उबाल आ गया है, गैस को करेंगे बंद। एक सेकेंड बस इसकी भाप निकल जाए जो इनिशियल स्टीम होती है। अब इसमें जाएगा vinegar which is diluted. Lightly stir करना है और दूध स्प्लिट होना शुरू हो गया और ये कंप्लीटली स्प्लिट हो गया है, देख रहे हैं टोटली। नाउ इसमें हम डालेंगे पानी ताकि इसका तापमान नीचे आ जाए। होता क्या है, जब ठंडा पानी इसमें डालते हैं तो इसकी जो कुकिंग होती है वो रुक जाती है, विच मीन्स इसकी जो चिकनाहट है वो बरकरार रहेगी। जितना ज़्यादा वो चिकना रहेगा उतना बढ़िया सौंदेश निकलेगा। अगर इसे ओवर कुक कर देंगे उसकी चिकनाहट खत्म हो जाएगी, सौंदेश बड़ा ना रूखा लगेगा, मतलब जब आप उसे खाएंगे वो गले में लगता है। ऑलराइट, ज़रा सा ये ठंडा हुआ है, इसे अब हम छान लेंगे। देखिए पानी इतना डालना है कि आप जब उंगलियां डालें आप आराम से उसमें डाल सकें, बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, गुनगुना हो। इस स्टेज पे जो ऊपर का पानी है उसे हम निकाल देंगे और अब इसे हम छान लेंगे। अब इसका पानी निचोड़ना है। अगर फिर भी आपको गर्म लगे तो इसे पानी में, ठंडे पानी में डिप कर सकते हैं इसी पोटली को, और फिर इसे स्क्वीज करना है, अच्छे से इसे निचोड़ना है। जितना हो सके इसका पानी हमें निकालना है। ध्यान रहे कि ये बिल्कुल ठंडा नहीं होना चाहिए, वार्म होना चाहिए, बट इतना कि आप आराम से इसे हाथ से हैंडल कर सकें। मेक श्योर कि परात बिल्कुल सूखी हो। और इसमें जाएगा हमारा ये ताज़ा छेना, ऑल ऑफ इट।
While it is still warm, इसमें जाएगी बारीक कण वाली चीनी। साथ ही इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कॉर्न स्टार्च। और अब इसे हम अच्छे से मिलाएंगे और इसको मलेंगे। मलने से क्या होगा, इसके अंदर जो दाना पड़ा हुआ ना अभी, वो बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा, चिकनाहट आ जाएगी इसके अंदर। बेसिकली इसका जो फैट है वो आ, गर्म होके मैश होके एक्टिवेट हो जाएगा एक तरीके से और चिकनापन देगा। अच्छे से इसकी मालिश होगी। देखिए छेने का काम ना बहुत ही कारीगरी वाला काम है, मतलब आप केवल दो से या तीन इंग्रेडिएंट से आप मिठाई बना देते हैं। जिसने भी पहली दफ़ा सोचा होगा कमाल का इंसान होगा, मतलब वो है असली शेफ कि किस तरीके से इतनी बढ़िया मिठाई बन गई इतनी कम चीज़ों से। और अब ये देखिए इक्विपमेंट क्या लगा, कढ़ाई, छन्नी, ख़त्म, और कुछ भी नहीं। You know जब हम वो इंटरनेशनल फ्रेंच डेजर्ट्स की बात करते हैं, आपको अवन चाहिए, आपको ये चाहिए, आपको वो चाहिए, पाइपिंग बैग चाहिए, गार्निश के लिए वो चाहिए, फिर फ्रिज में रखना है, फिर ऐसे करना है, फिर फ्रीज करना है, वो करना है, फिर विस्क लेकर आओ, फिर ये करो, फिर ब्लेंड करो, कुछ नहीं, सीधा एक कढ़ाई, हाथ, दैट्स इट। देखिए किस तरीके से खोए की तरह ये बन गया, बिल्कुल वैसा ही लग रहा है, सॉफ्ट है, महीन है, इसका दाना निकल गया, थोड़ी सी चिकनाहट आ गई है इसके ऊपर। अब ये जाएगा कढ़ाई में और हल्की आंच पे कंटिन्यूसली हमें इसे हिलाना है। याद रहे एट नो स्टेज ऐसा हो कि ये जल जाए या नीचे लग जाए, ऐसा होगा संदेश खराब। देखिए जैसे हीट लगेगी क्या होगा, सबसे पहले इसके अंदर जो चीनी है वो पानी छोड़ेगी, मतलब जो संदेश है वो थोड़ा सा पतला हो जाएगा। एट द सेम टाइम जैसे जैसे चीनी पकेगी, हीट लगेगी, चीनी सूखेगी, संदेश हार्ड होना शुरू हो जाएगा। सो सिंपली हमें तब तक पकाना है जब तक कि चीनी अच्छे से मिल ना जाए। At the same time moisture जो है वो सोक अप ना कर लिए। चेक करने के लिए कि तैयार है कि नहीं, हम लेंगे थोड़ा सा, ज़रा सा संदेश का ये मिक्सचर और उंगलियों के बीच में इस तरीके से इसे गोल आकार दे देंगे। अगर ये उंगलियों पे चिपकता तो मतलब अभी संदेश गीला है, तैयार नहीं है, लेकिन ये बिल्कुल नहीं चिपका और एक छोटा राउंड मोती सा बन गया। इसका इंडिकेशन है संदेश रेडी, मतलब चीनी अच्छे से घुल गई, मिल गई और संदेश हमारा तैयार। और आप देख रहे हैं कितना क्रीमी हो गया ये, सॉफ्ट क्रीमी, वो चिकनाहट आ गई है, शाइन आ गई है बिकॉज ऑफ शुगर। इसे अब हम एक परात में या बोल में हम निकाल लेंगे। परफेक्ट। इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा इलायची का पाउडर। एट दिस स्टेज अगर आप चाहें तो इसके अंदर गुलाब जल भी डाल सकते हैं, केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं, केसर भी डाल सकते हैं। और अगर आपको वनीला फ्लेवर चाहिए संदेश, वनीला का एक्सट्रैक्ट भी जा सकता है। इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है और अब इसे हमें टोटली ठंडा करना है। ठंडा करने के लिए आप इसको थोड़ा देर के लिए ढक सकते हैं या फिर क्लिंग फिल्म भी डाल सकते हैं ताकि इसके ऊपर कोई पपड़ी ना जमे। और जब तक ये ठंडा होता है, चलते हैं टिप्स एंड ट्रिक्स, जहां हम बात करेंगे कि सौंदेश जब बनाते हैं तो किन बातों का हमें ध्यान रखना है। देखिए, बढ़िया सौंदेश चाहिए तो गाय का दूध ही आपको इस्तेमाल करना है। एट द सेम टाइम जब दूध को हम स्प्लिट करते हैं छेना बनाने के लिए तो विनेगर को डाइल्यूट करना है पानी के साथ, ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। छेना स्प्लिट करने के लिए आपको दूध को उबालना है, उसके बाद गैस को करना है बंद और उसके बाद विनेगर डालना है। छानते वक्त आपको ध्यान रखना है कि छेना काफ़ी गर्म हो सकता है, इसलिए छानने से पहले उसमें आपको ठंडा पानी डालना है। छेने को तेज़ आंच पे पकाएंगे तो वो कड़क हो जाएगा। चीनी अगर उसके अंदर ज़्यादा डाल दी तो वो बिल्कुल सिरपी हो जाएगा, बिल्कुल यू नो बहने लगेगा, शेप नहीं लेगा। एट द सेम टाइम अगर आपने इसे ओवर कुक कर दिया तो जो छेना है वो कड़क हो जाएगा, मतलब जब आप खाएंगे वो लड्डू वाली फील आएगी, which we don't want. Sandesh का मिक्सचर ठंडा हो चुका है बिल्कुल। इसे एक बार फिर से हम मिला लेंगे और अच्छे से मैश कर लेंगे। होता क्या, कभी कभार ठंडा होते वक्त ना ऊपर एक पपड़ी सी जम जाती है, तो इस तरीके से मैश करने से गर्माहट मिलेगी इसे, जो इसे चिकनापन देगा। तो सौंदेश जो बनेगा बिल्कुल सॉफ्ट एंड फ्रेश। चलिए तैयार। अब इसे आप कोई भी शेप दे सकते हैं। अगर आपके पास मोल्ड है, सौंदेश का मोल्ड आता है, उसमें भी डाल सकते हैं। आप इसकी बर्फी भी काट सकते हैं, आप इसका लड्डू भी बना सकते हैं। All up to you. Brilliant, I think they look gorgeous. Sandesh है भी एक ऐसी मिठाई which is melt in the mouth, easy to make और क्या बढ़िया रहती है। अगर Diwali पे आपने घर पर बना लिया, आपकी तो वाह वाह हो जाएगी पूरी फैमिली में। फिलहाल सौंदेश डन। देखिए, फेस्टिविटीज की बात है, मुंह तो मीठा करना ही चाहिए। मुंह मीठा तब होता है बढ़िया जब आपके घर में आपके हाथ की बनी मिठाई बनती है। तो फिर देर किस बात की है, बनाइए रेसिपी। और अगर ऐसी और रेसिपी चाहिए उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलिए, at the same time bell icon उसे दबाना ना भूलिए। हैप्पी Diwali. जब हिंदुस्तानी स्वीट्स विनेगर डालने के बाद, विनेगर डालने के बाद, विनेगर डालने के बाद, विनेगर, विनेगर।